Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं Class 10 के English chapter GLIMPSES OF INDIA के पार्ट 1 को। स्टूडेंट्स, ये जो चैप्टर है GLIMPSES OF INDIA, जिसमें हम इंडिया की अलग-अलग प्लेसेस के बारे में जानेंगे, ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला तो गोवा से रिलेटेड है, A Baker from Goa, written by Lucio Rodrigues. दूसरा है Coorg, जिसको लोकेश अब्रोल ने लिखा है, और तीसरा है Tea from Assam, अरूप कुमार दत्ता का जो लिखा हुआ चैप्टर है। ये तीन पार्ट्स में हमारा चैप्टर डिवाइडेड है। तो इस चैप्टर को हम तीन पार्ट्स में डिस्कस करेंगे। आज वाला जो ये पार्ट 1 वीडियो है, इसमें हम डिस्कस करेंगे A Baker from Goa, इसको कंप्लीट कर देंगे पार्ट 1 में। पार्ट 2 और पार्ट 3 का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको और भी, अ, आपकी क्लास से रिलेटेड काफ़ी यूजफुल कंटेंट के वीडियो लिंक्स देखने को मिलेंगे। तो एक बार वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए सारे लिंक्स को एक बार चेक जरूर कीजिएगा, एक बार उनको देखिएगा जरूर। हो सकता है जिन चैप्टर की, अ, एक्सप्लेनेशंस आप चाह रहे हो, अच्छी एक्सप्लेनेशंस आप चाह रहे हो, वो एक्सप्लेनेशंस आपको इस चैनल पे उन लिंक्स में अवेलेबल हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं GLIMPSES OF INDIA का पार्ट 1, that is A Baker from Goa. देखिए, इसमें, अ, गोवा में जो बेकर्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, काफ़ी, अ, जो है ज़रूरी माने जाते हैं सोसाइटी के लिए, और आज के टाइम में भी वहाँ पे बेकर्स की खासी इंपॉर्टेंस है। देखिए, गोवा के बारे में एक बात अलग है, इंडिया का जो ज़्यादातर पार्ट था वो ब्रिटिशर्स के अंडर था, जबकि गोवा जो है वो most of the time Portuguese के अंडर रहा है। ठीक है, पोर्चुगीज़ जो थे यानी वहाँ के कोलोनाइजर्स अलग थे, ठीक है, और हमारे बाकी इंडिया के जो, अ, पार्ट है उसके कोलोनाइजर्स अलग थे। तो वहाँ का जो कल्चर है गोवा का, वो बाकी इंडिया से थोड़ा सा अलग देखने में मिलता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। This is a pen portrait of a traditional Goan village baker who still has an important place in the society. ये एक पेन पोर्ट्रेट है। पेन पोर्ट्रेट का मतलब जब हम किसी चीज़ के बारे में बताते हैं, किसी व्यक्ति के बारे में बताते हैं, ठीक है। ट्रेडिशनल गोवन विलेज, गोवा के एक पुराने ज़माने के विलेज के Baker का, ठीक है, गोवा के एक ट्रेडिशनल विलेज में मिलने वाले Baker का पेन पोर्ट्रेट, यानी उसकी ज़िंदगी को यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है, Baker की ज़िंदगी को यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है, जिसकी आज भी गोवा की सोसाइटी में काफ़ी इंपॉर्टेंस मानी जाती है। तो चलिए, चैप्टर है हमारा Our elders are often heard reminiscing nostalgically about those good old Portuguese days. आज भी हम लोग कई बार अपने, अ, बड़े बुजुर्गों को रेमिनिसिंग नॉस्टैल्जिया का मतलब पुराने ज़माने को याद करते हुए सुनते हैं कि वो कहते हैं वो पुराने पोर्चुगीज़ दिन कितने अच्छे हुआ करते थे। ठीक है, जब गोवा में पोर्चुगीज़ रहा करते थे वो कितने अच्छे दिन थे, वो पुराने दिन कितने अच्छे थे। रेमिनिसिंग नॉस्टैल्जिकली का मतलब होता है कि, अ, जो है पुराने ज़माने को, पुरानी यादों को याद करना, ठीक है, खुशी वाली यादों को जो अच्छी लगती है उन यादों को याद करना। The Portuguese and their four famous loaves of bread, बड़े बुजुर्ग याद करते हैं पोर्चुगीज लोगों को और उनके फेमस ब्रेड लोव्स, ठीक है, ब्रेड जो है काफ़ी बड़ा ब्रेड, हमारे घरों में जो ब्रेड आते हैं स्टूडेंट्स उनको छोटे-छोटे पीसेस में काट के दे दिया जाता है, ठीक है, लेकिन जो ब्रेड होता है, लोफ ऑफ ब्रेड होता है, वो पूरा एक पीस में होता है, कंप्लीट एक पीस में होता है वो, उसको लोफ ऑफ ब्रेड कहा जाता है। आगे देखिए, Those eaters of loaves might have vanished, उन ब्रेड लोफ को पसंद करने वाले, खाने वाले लोग शायद अब ख़त्म हो चुके हैं, मर चुके हैं, लेकिन जो ब्रेड को बनाने वाले बेकर्स हैं वो आज भी जिंदा हैं, आज भी अपना काम कर रहे हैं। We still have amongst us the mixers, आज भी हमारे बीच रहते हैं mixers, moulders and those who bake the loaves, और लोव्स को बेक करने वाले। ये जो मिक्सर्स हैं, मोल्डर्स हैं और बेकर्स हैं, ये सारे ब्रेड लोव्स को बनाने के लिए जाने जाते हैं। दरअसल ब्रेड लोफ को बनाने के लिए कई प्रोसेसेस इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है, जैसे मिक्सिंग करने के लिए मिक्सर होता है, ठीक है, मोल्ड करने के लिए मोल्डर होता है, और फिर लास्ट में उस मोल्ड किए हुए ब्रेड को बेक करने के लिए Baker होता है। तो आज भी ये लोग गोवा की सोसाइटी में पाए जाते हैं। Those age old time tested furnaces still exist, वो बहुत पुराने ज़माने की जो भट्टियाँ हैं जिनमें Baker ब्रेड को बेक किया करता था, वो आज भी मौजूद हैं। टाइम टेस्टेड इसलिए लिखा गया है क्योंकि पुराने ज़माने ने उनको टेस्ट किया है, बहुत पुराने ज़माने से वो चली आ रही हैं और आज भी वो सक्सेसफुली अपना काम कर रही हैं, इसलिए ये वर्ड यूज़ किया गया है टाइम टेस्टेड फर्नेसेस। तो fire in the furnaces has not yet been yet been extinguished, आज भी इन भट्टियों में आग जलती है, आज भी इन भट्टियों की आग बुझी नहीं है। एक्सटिंग्विश्ड का मतलब होता है बुझ जाना। The thud and jingle of the traditional baker's bamboo, ठीक है, पुराने ज़माने का जो, अ, Baker हुआ करता था वो, वो अपने साथ एक बैम्बू की स्टिक लेके चलता था, ठीक है, और जब भी वो गलियों में आता था तो वो उस स्टिक को बजाता था, जिसमें उसमें बजने वाला कुछ सामान भरा होता था, वो स्पेशली प्रिपेयर्ड बजने वाली बैम्बू स्टिक होती थी, ठीक है। तो Baker की पहचान होती थी कि जब भी वो गलियों में, अ, ब्रेड लोफ बेचने के लिए आता था तो वो उस बैम्बू स्टिक को बजाया करता था। तो आज भी वो बैम्बू स्टिक की सुहावनी आवाज़ आज भी गोवा की गलियों में सुनाई देती है। Heralding his arrival in the morning, ठीक है, हेराल्डिंग का मतलब अनाउंसिंग, भाई उस आवाज़ से पता चलता है कि Baker आ चुका है। Can still be heard in some places, आज भी गोवा की कई जगहों पे वो आवाज़ सुनी जा सकती है। Maybe the father is not alive but the son carries on the family, family profession, शायद पापा आज जिंदा नहीं है लेकिन उनका बेटा आज भी फैमिली के व्यापार को आगे बढ़ा रहा है, यानी उस Baker के पापा भी Baker रहे होंगे।
These bakers are even today known as Padre in Goa. आज भी इन बेकर्स को पुराने ज़माने की तरह आज भी इन बेकर्स को पैदर के नाम से जाना जाता है। शायद मेरी प्रोनाउंसिएशन स्टूडेंट्स अलग हो सकती है, जैसे कई बार उसको पादेर भी बोल देते हैं, ठीक है, कई बार पेदर भी भी बोल देते हैं, कई बार पेडर बोल देते हैं इस चीज़ को। तो प्रोनाउंसिएशन जो है वो प्लेस टू प्लेस डिफर कर सकती है इस वर्ड की। During our childhood in Goa the baker used to be our friend, companion and guide. जब हम बच्चे थे, गोवा में रहते थे, तो उस वक्त हमारे घर के आसपास जो Baker आता था सामान बेचने के लिए, वो हमारा दोस्त भी होता था, हमारा साथी भी होता था और हमारा गाइड भी होता था, हमें गाइड करने वाला भी होता था, अच्छी बातें सिखाने वाला भी होता था। He used to come at least twice a day. वो दिन में कम से कम दो बार तो आता ही था। Once he set out in the morning on his selling round. सबसे पहला राउंड जो वो, वो मारता था सेलिंग राउंड का, जब वो अपना सामान बेचने के लिए आता था, पहला राउंड जो लगाता था गलियों में। एंड then again, और फिर वो दोबारा आता था when he returned after emptying his huge basket, अपनी बहुत बड़ी बास्केट को पूरा खाली करके पूरा बेच के वापस जाते हुए भी वो आता था। कौन आता था? Baker आता था, ठीक है। The jingling thud of his bamboo woke up woke us up from sleep. जो उसके बैम्बू स्टाफ की जिंगलिंग थर्ड है, यानी बजती हुई आवाज़ है। थर्ड मतलब जब वो अपने बैम्बू स्टिक को ज़मीन पे रखता था तो जब वो आवाज़ आती थी। जिंगलिंग का मतलब जैसे घंटियाँ बज रही हों, इस तरह की आवाज़। तो जो उसके बैम्बू स्टिक की आवाज़ थी, जो उसके बैम्बू स्टाफ की आवाज़ थी, सुबह सुबह उसी से हम उठा करते थे, यानी वो काफ़ी अर्ली मॉर्निंग आया करता था अपना ब्रेड बेचने के लिए। And we ran to meet and greet him, और हम सब बच्चे दौड़ के जाते थे उससे मिलने के लिए और उसको ग्रीट करने के लिए, ठीक है, गुड मॉर्निंग वगैरह विश करने के लिए। वाई वॉज it so, ऐसा क्यों था? Was it for the love of loaf, क्या हम लोगों को वो ब्रेड लोफ इतना पसंद था कि हम Baker को ग्रीट करने जाते थे? Not at all, नहीं, हम बच्चों को तो कम से कम उस ब्रेड लोफ में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं थी। The loaves were bought by some Pasquin or Bastien the maid servant of the house. Bread loaves खरीदने के लिए तो पास्किन या बास्टिन नाम की कुछ लेडीज़, जैसे नामों की कुछ लेडीज़ आया करती थी, पेस्टिन, पेस्किन या बेस्टिन जैसे नामों की कुछ लेडीज़ आया करती थी, जो कि हमारे घरों में मेड सर्वेंट्स हुआ करती थी, नौकरानियाँ हुआ करती थी। यानी ब्रेड लोव्स खरीदने के लिए तो घर की नौकरानियाँ आया करती थी। What we longed for were the those bread bangles which we chose carefully. हम लोगों को जो चाहिए होता था, हम लोगों को चाहिए होती थी ब्रेड बैंगल्स। अब ये ब्रेड बैंगल्स कि, किसको कहा गया है? जो बेकर्स होते थे उन दिनों या आज के टाइम में भी, वो बच्चों को खुश करने के लिए ब्रेड से गोल बैंगल साइज की स्वीट चीज़ें बना के लेके आया करती थी, लेके आया करते थे, जो बच्चों की पसंदीदा होती थी। तो बच्चे जो है वो उन ब्रेड बैंगल्स को खाने के लिए, लेने के लिए जो है वो दौड़ पड़ा करते थे, ठीक है, जिनको वो काफ़ी केयरफुली चूज़ करते थे बच्चे कि इसका साइज़ अच्छा है, इसका साइज़ छोटा है, इसका बड़ा है, इसका कलर अच्छा है, इसका टेस्ट अच्छा है, इस तरह से उनको केयरफुली चूज़ किया करते थे बच्चे। Sometimes it was sweet bread of special make. कई बार तो जो Baker है वो स्पेशली बच्चों के लिए ही ब्रेड बना के, उससे बैंगल्स बना के तब लेके आया करता था।
The baker made his musical entry on the scene with the jang jang sound of his specially made bamboo staff. जो Baker था वो काफ़ी म्यूजिकली, ठीक है, संगीत की आवाज़ करते हुए एंटर करता था गलियों में। एंट्री ऑन the scene का मतलब गलियों में, घरों के बाहर, with the झेंग झेंग साउंड ऑफ, झेंग झेंग की आवाज़ आती थी उसके बैम्बू स्टाफ में से, ठीक है, जो वो अपने साथ लेके चलता था, उस उसमें से झेंग झेंग की आवाज़ आती थी, ठीक है। दरअसल इसमें शायद स्टूडेंट्स हो क्या रहा है कि वो जो बैम्बू स्टाफ है उसके ऊपर वो अपने ब्रेड का टोकरा रखता है, ब्रेड लोव्स का टोकरा रखता है और उसके अंदर कुछ बजने वाली चीज़ है। तो एक हाथ में जब वो अपने स्टाफ को लेके, बैम्बू स्टाफ को, बांस से बने हुए स्टाफ को लेके चलता है, तो चलते हुए जब वो स्टाफ हिलता है तो उसके अंदर कुछ बजता भी है, ठीक है। One hand supported the basket on his head, एक हाथ से वो अपने सिर पे रखी हुई टोकरी को पकड़ता था, and the other hand banged the bamboo on the ground, और दूसरे हाथ से वो उस बैम्बू स्टाफ को जो है वो ग्राउंड पे जोर से रखा करता था। He would greet the lady of the house with good morning, वो घर की लेडी को, लेडी ऑफ द हाउस यहाँ पे यूज़ किया गया है घर की मालकिन के बारे में, ठीक है। अगर किसी घर में बड़ी कई लेडीज़ भी हैं तो जिस लेडी की घर में चलती है उसके लिए लेडी ऑफ द हाउस उसको कहा गया है। तो अक्सर वो जब भी घर के बाहर आता था तो उस घर की जो लेडी ऑफ द हाउस थी, यानी लेडीज़ में जो सबसे बड़ी होती थी, उसको गुड मॉर्निंग विश किया करता था और फिर अपनी बास्केट को उस बैम्बू स्टाफ के ऊपर रख दिया करता था। We kids would be pushed aside with a mild rebuke, हल्का फुल्का डांट के, माइल्ड रिब्यूक, रिब्यूक का मतलब है हल्की फुल्की डांट लगा के हम बच्चों को साइड कर दिया जाता था। And the loaves would be delivered to the servant, और Baker से लोफ खरीद के वो नौकर को दे दी जाती थी बनाने के लिए। But we would not give up, लेकिन हम बच्चे भी हार नहीं मानते थे। We would climb a bench, या तो हम किसी बेंच पे चढ़ जाते थे या किसी पैरापेट, पैरापेट मतलब छोटी दीवार पे चढ़ जाते थे, and peep into the basket, और उसकी बास्केट में झांकते थे, किसी न किसी तरीके से उसकी बास्केट में बास्केट में झांकने का मौका ढूंढते थे। I can still recall the typical fragrance of these loaves, उन लोव्स की जो एक सुगंध होती थी, टिपिकल फ्रेग्रेंस का मतलब उन लोव्स की एक अलग सी पहचान थी, उनकी सुगंध उनकी एक अलग होती थी, ठीक है। वो आज भी मुझे याद है, अगर आज भी मुझे ऐसी कोई सुगंध आई तो मैं तुरंत पहचान लूँगा। Loaves for the elders and bangles from the for the children, यानी Baker के पास सबके लिए कुछ ना कुछ होता था। घर के बड़ों के लिए वो ब्रेड लोफ लाता था और घर के बच्चों के लिए बैंगल्स लाता था। Then we did not even care to brush our teeth or wash our mouths properly. जब Baker आता था तो हम दांत साफ करने की परवाह नहीं करते थे, अपने सुबह सुबह उठ के अपने मुंह धोने की परवाह भी नहीं करते थे। और हम करें भी क्यों? Who would take the trouble of plucking the mango leaf for the toothbrush, ठीक है, टूथब्रश बनाने के लिए आम की पत्तियों को तोड़ के कौन लेके आएगा, इतनी मुसीबत कौन लेगा। And why is it necessary at all, और दांत ब्रश करना, मुंह धोना जरूरी क्यों है। The tiger never brush the teeth, जंगल में रहने वाला शेर तो कभी या बाघ तो कभी दांत साफ नहीं करता, फिर भी उसके दांत इतने मजबूत होते हैं, ठीक है।
Hot tea could wash and clean up everything so nicely after all. जब सुबह सुबह हम गर्मा गर्म चाय पियेंगे तो दांतों में लगी गई हुई सारी गंदगी अपने आप ही फ्लश हो जाएगी, अपने आप ही साफ हो जाएगी। तो दांतों को साफ करने की परवाह क्यों करना, ऐसा वो कह रहा है। Marriage marriage gifts are meaningless without the sweet bread known as the bol. शादी में दिए गए गिफ्ट्स का कोई मीनिंग नहीं होता जब तक उनके साथ मीठी ब्रेड बोल ना हो। ठीक है, यानी उनकी जो मैरिज प्रोसेशंस में जो गिफ्ट दिए जाते हैं उनमें भी Baker की बनाई हुई स्वीट ब्रेड बॉल का काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है। Just as a party or a feast loses its charm without bread, और कोई भी पार्टी या कोई भी दावत, फीस्ट का मतलब दावत, कोई भी पार्टी या कोई भी दावत अधूरी होती है ब्रेड के बिना। ठीक है, not enough can be said to show how important a baker can be for a village. तो क्या ये सब पूरा नहीं है इस बात को समझाने के लिए कि किसी भी गांव में Baker का होना कितना ज़रूरी है और किसी भी गांव में Baker की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। आप खुद समझ लीजिए, डेली खाने को ले, खाने के लिए ब्रेड लोव्स खरीदती हैं फैमिलीज़, बच्चे बैंगल्स खरीदते हैं खाने के लिए, और जो मैरिज मैरिजेस होती हैं उनमें भी ब्रेड काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस होल्ड करता है, और जो गिफ्ट्स वगैरह दिए जाते हैं उनमें भी स्वीट ब्रेड बॉल काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस होल्ड करता है। तो इससे हमें Baker की गांव में क्या इंपॉर्टेंस होगी, गोवन विलेज में क्या इंपॉर्टेंस होगी, वो समझ में आती है। The lady of the house must prepare sandwiches on the occasion of her daughter's engagement. जब बेटी की सगाई होती है तो उस वक्त घर की जो लेडी होती है उसको गेस्ट्स के लिए और पूरे परिवार के लिए सैंडविचेस तैयार करने होते हैं, और जाहिर सी बात है अगर सैंडविच बनाने हैं तो ब्रेड की ज़रूरत तो पड़ेगी ही। Cakes and bolinhas are a must for Christmas as well as other festivals. Christmas जैसे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स के लिए और बाकी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स के लिए केक और बोलिन्हास बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं और ये भी बेकर्स के यहाँ से ही आते हैं। Thus the presence of baker's furnace in the village is absolutely essential. इसीलिए गोवा के ट्रेडिशनल गांव में Baker का होना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, Baker की भट्टी का होना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The baker or bread seller of those days had a peculiar dress known as kabai. उन दिनों जो Baker होते थे या ब्रेड बेचने वाले आते थे गोवा के गाँव में, वो अपनी एक ट्रेडिशनल ड्रेस पहनते थे, ठीक है, जिसको कबई के नाम से जाना जाता था। It was a single piece long frock, ये एक सिंगल पीस की लंबी फ्रॉक की तरह की ड्रेस होती थी, reaching down to the knees, जो घुटनों तक नीचे जाती थी, यानी single piece one piece dress होती थी वो एक तरीके की। In our childhood we saw bakers wearing a shirt. अपने बचपन में हमने बेकर्स को देखा जो शर्ट पहनते थे, ट्राउजर्स पहनते थे, which were shorter than full length ones. और वो जो ट्राउजर्स पहनते थे, पैंट पहनते थे जो बेकर्स, वो हाफ पैंट से तो बड़ी होती थी और फुल पैंट से छोटी होती थी, ठीक है, यानी वो एक अलग तरह की पैंट पहनते थे जो हाफ भी नहीं होती थी और फुल भी नहीं होती थी। Even today anyone who wears a half pant which reaches just below the knees invites the comment that he is dressed like a pader. ठीक है, आज भी Goa के गाँव में अगर कोई इस तरह की ड्रेस पहने, इस तरह की हाफ पैंट पहने जो कि घुटनों के नीचे तक आती हो, तो उसको कहा जाता है कि तुम तो पादर की तरह ड्रेस पहने हुए हो, तुम तो बेकर की तरह ड्रेस पहने हुए हो, अरे बेकर ये क्या पहन रखा है, ठीक है, इस तरह के कमेंट उसको सुनने को मिलते हैं। The baker usually collected his bills at the end of the month. जो बेकर होता था वो अक्सर महीने के एंड में अपना बिल क्लियर करने आता था। Monthly accounts used to be recorded on some wall in pencil. जो मंथली खाता रखा जाता था, भाई कितना ब्रेड खरीदा है कितना नहीं, वो आ, किसी दीवार के ऊपर रिकॉर्ड करके रखा जाता था और मंथ के एंड में बेकर का हिसाब कर दिया जाता था। Baking was indeed a profitable profession in profession in the old days. उन पुराने दिनों में बेकिंग का काम काफ़ी प्रॉफिटेबल होता था, जो लोग बेकर होते थे वो काफ़ी पैसा कमाते थे। The baker and his family never starved. जो बेकर होता था और उसकी फैमिली कभी भी भूखे नहीं रहते थे। He, his family and his servants always looked happy and prosperous. वो उसकी फैमिली और उसके यहाँ काम करने वाले नौकर चाकर सब खुश लगते थे और प्रॉस्परस, प्रॉस्परस होते हैं समृद्ध, जिनके पास पैसा हो, ऐसा लगते थे, ऐसे लगते थे। Their plump physique was an open testimony to this. Plump physique का मतलब होता है उनके मोटे मोटे पेट, ठीक है, उनकी फूला हुआ शरीर, इस बात की टेस्टिमनी था, टेस्टिमनी यानी गवाही देता था, ठीक है, किस बात की गवाही देता था कि वो लोग खुश थे अपनी ज़िंदगी में, ठीक है, प्रॉस्परस थे, पैसे वाले थे, वेल्दी थे। क्या चीज़ इस बात की गवाही देता था, क्या चीज़ इस चीज़ की टेस्टिमनी करता था? उनकी प्लम्प फिजिक्स, उनकी मोटी मोटी तोंद, उनका मोटा शरीर। Even today any person with a jackfruit like physical appearance is easily compare to a baker. आज भी अगर गोवा में कहीं किसी की जैकफ्रूट जैसी फिजिकल अपीयरेंस है, यानी कोई देखने में मोटा है, तो उसको कई बार कंपेयर कर दिया जाता है बेकर के साथ, अरे ये कैसी बेकर जैसी बॉडी बना रखी है, थोड़ी सी एक्सरसाइज कर लिया करना। तो इस तरीके से तो आम बोलचाल की कहावतों में भी बेकर का यूज़ किया जाता है उस आज भी गोवा की गलियों में। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हमारा पार्ट वन कंप्लीट होता है बेकर फ्रॉम गोवा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा बच्चों। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिएगा, ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तुरंत उसकी नोटिफिकेशन आपके डिवाइस तक पहुंच जाए। और कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना मत भूलिएगा, और जाने से पहले एक बार वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स को ज़रूर से ज़रूर चेक कीजिएगा। Thank you for being with us, keep loving, keep supporting.